चड़ा, तुने कभी बच्चों को बिजली की तार से पतंग उतारते देखा हैं। क्या? कुछ तारे ऐसी होती हैं जिसमें से उल्जी हुई पतंग बच्चे भी उतार लाते हैं। यह और बात है। दामिनी के केस को छेड़ कर जो तार तुने च्छू लिया है, बिजली का वो जटका लगेगा के तु जटक न भूल जाएगा। रस्सी जल गई, पर बल नहीं गया। गुपता चार लाक देने को तयार है। एक छोकरी की इज़त के लिए ये रकम बहुत है। बहुत तरक्की कर ली चड़ा, कानून की दलाली से इज़त की निलामी तक आ गए। इस पेशे को भड़वागिरी कहते हैं। गुमिन चला मत। नहीं तो ये केस यहीं रफादफा कर दूगा। ना तारीख ना सुनवाई। सीधा इंसाफ वो भी ताबरतौप। चड़ा समझाओ इससे, समझाओ। ऐसे खेलोने बाजार में बहुत बिखते हैं। मगर इसे खेलने के लिए जो जिगर चाहिए ना, वो दुनिया के किसी बाजार में नहीं बिखता। मर्द उसे लेकर पैदा होता है। और जब ये धाई किलो का हाथ किसी पर पड़ता है ना, तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है। इस सब का जवाब कल अदालत में दूगा। और हाँ, अगर अदालत में तुने कोई बत्तमीजी की, तो वही मारूंगा। जज ओडर-ओडर करता रहेगा और तू पितता रहेगा। रिलेक्स बाइ। इस सतोष आपशनाम म इस वहीं ठेखार वहीं, तो वहीं, उप अदालत में तूझों